नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों, सामान्य अध्ययन यानी कि Gk GS के जो मोस्ट इंपोर्टेंट 1000 क्वेश्चन की हमारी सीरीज चल रही है, उस क्वेश्चन सीरीज का हम अठारहवां पार्ट लेकर आए हैं। इससे पहले हम सत्रह पार्ट अपलोड कर चुके हैं, तो यदि आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे तो इनको भी देख सकते हैं। और दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। प्रीवियस कई एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं और इन क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करेंगे ताकि आपको याद करने की या फिर रटने की ज़रूरत ना पड़े। तो चलिए फटाफट से शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, महाद या फिर महाड़ सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर में लाया हूं, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं। इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा और क्वेश्चन के रिलेशन में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं सभी को समझाऊंगा। तो दोस्तों, ये जो महाड़ सत्याग्रह है ना, इसका नेतृत्व किया था डॉक्टर साहब भीमराव अंबेडकर ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए, जो महाड़ सत्याग्रह है ना, इसको अन्य नामों से भी जाना जाता है। तो इस सत्याग्रह को चवदार तालाब सत्याग्रह और महाड़ का मुक्ति संग्राम भी कहा जाता है, ठीक है। और यदि हम बात करें कि ये सत्याग्रह कब हुआ था, ये डेट आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट डेट है। तो ये 20 मार्च 1927 को, ठीक है, 20 मार्च 1927 को अछूत समुदाय को शहर के तालाब से पानी लेने का अधिकार दिलाने के लिए ये सत्याग्रह किया था डॉक्टर साहब भीमराव अंबेडकर ने। कहाँ पर किया था इन्होंने ये सत्याग्रह? तो इन्होंने महाराष्ट्र का रायगढ़ जिला है, ठीक है, महाराष्ट्र का रायगढ़ जिला है और रायगढ़ जिले में एक स्थान है उसका नाम है महाड़, ठीक है, यहाँ पर ये सत्याग्रह किया गया था, ठीक है, और इसी को इसीलिए इसको जो है महाड़ सत्याग्रह कहा जाता है। दोस्तों, यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या पूछा जाता है आपसे कि पीने के पानी के लिए सत्याग्रह करने वाले प्रथम और एकमात्र सत्याग्रही कौन है? तो पीने के पानी के लिए सत्याग्रह करने वाले एकमात्र और प्रथम सत्याग्रही का नाम है डॉक्टर साहब भीमराव अंबेडकर, ठीक है। और वो सत्याग्रह कौन सा है? तो वो सत्याग्रह जो है वो है महाड़ सत्याग्रह। तो दोस्तों, इतनी बातें, इतने फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, शेरशाह के शासनकाल के दौरान लगान के रूप में कुल उत्पादन का लगभग कितना भाग लिया जाता था? तो दोस्तों, शेरशाह सूरी के शासनकाल में जो भूमि से कुल उत्पादन होता था, जो पैदावार होती थी, उसका एक बटे तीन भाग लगान के रूप में वसूला जाता था। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों, यहाँ से आपको याद रखना है कि शेरशाह सूरी ने कबूलियत और पट्टा प्रथा की शुरुआत की थी, ठीक है। इसने दो प्रथाओं की शुरुआत की थी, कबूलियत और पट्टा प्रथा की शुरुआत की थी, ठीक है। और आपको याद रखना है कि शेरशाह सूरी ने भूमि की मापन के लिए, ठीक है, भूमि की मापन के लिए बत्तीस अंक वाला सिकंदरी गज और सन की डंडी का प्रयोग किया था, ठीक है। किसके लिए किया था इसने? तो इसने भूमि मापन के लिए किया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर थर्ड क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? तो फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया था अकबर ने, ठीक है, अकबर ने करवाया था। सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
और इसने जो है गुजरात विजय के बाद फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पंचवर्षीय योजना प्रणाली को किस देश से अपनाया गया? तो भारत की पंचवर्षीय योजना प्रणाली को अपनाया गया था रूस देश से। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि हम बात करें भारत में पंचवर्षीय योजना की, तो भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना कब लॉन्च की गई? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना लॉन्च की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन को, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यावन को लॉन्च की गई थी। और जो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी ये किस मॉडल पर आधारित थी, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये जो है हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी, ठीक है, किस हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी। और भारत ने अब तक बारह पंचवर्षीय योजनाओं को लॉन्च किया है और वर्तमान में मोदी सरकार ने पंचवर्षीय योजनाओं को बनाना बंद कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस ने अर्जी हुकूमत हिंद नामक अंतरिम सरकार की स्थापना कब की थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने अर्जी हुकूमत हिंद नामक अंतरिम सरकार की स्थापना की थी उन्नीस सौ तैंतालीस में, ठीक है, उन्नीस सौ तैंतालीस में की थी। और इन्होंने कहाँ पर स्थापना की थी? तो इन्होंने सिंगापुर में इसकी स्थापना की थी, ठीक है। और ये जो सुभाष चंद्र बोस की अंतरिम सरकार है इसका समर्थन किया था धुरी राष्ट्रों ने, ठीक है। धुरी राष्ट्र कौन कौन से थे? तो जापान, जर्मनी, इटली, ठीक है, आदि धुरी राष्ट्र थे। और इन देशों ने जो है सुभाष चंद्र बोस की अंतरिम सरकार का समर्थन किया था। और इस सरकार में सुभाष चंद्र बोस जो थे इनको प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री बनाया गया था, ठीक है। इनके साथ में थे रास बिहारी बोस, और रास बिहारी बोस जो थे इनको मुख्य सलाहकार बनाया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर छः क्वेश्चन है, मनुष्य की मांसपेशियों में किस पदार्थ का एकत्र होने पर थकावट पैदा होती है? तो जो मनुष्य की मांसपेशियां हैं यदि उनमें लैक्टिक अम्ल इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, तो उनको जो है थकावट महसूस होती है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ से जो लैक्टिक अम्ल है इसका रासायनिक फॉर्मूला भी पूछा जाता है, केमिकल फॉर्मूला। तो इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? इसका केमिकल फॉर्मूला होता है C three H six O three, ठीक है। ये जो है ये लैक्टिक अम्ल का केमिकल फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना काल में दिया गया? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो चौथी पंचवर्षीय योजना थी इसका कार्यकाल कब से कब तक रहा? तो उन्नीस सौ उनहत्तर से लगाकर उन्नीस सौ चौहत्तर तक इसका कार्यकाल रहा था। और इस समय देश की प्रधानमंत्री कौन थी? इंदिरा गांधी जो है इस समय देश की प्रधानमंत्री थी। और उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर में चुनाव के समय इंदिरा गांधी जी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अच्छा, आपको एक और फैक्ट यहाँ से याद रखना है कि गरीबी उन्मूलन, ठीक है, गरीबी उन्मूलन जो है किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था? तो गरीबी उन्मूलन जो है छठवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था, ठीक है, ये फैक्ट आपको कंफ्यूज करता है। तो गरीबी उन्मूलन जो है छठवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर आठ क्वेश्चन है, चोल वंश का अंतिम शासक कौन था? तो चोल वंश का अंतिम शासक था राजेंद्र चोल थर्ड। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि हम बात करें यहाँ से कि चोल वंश की स्थापना किसने की थी, तो चोल वंश की स्थापना की थी विजयपाल चोल ने, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयात निर्यात बैंक या फिर इसको एग्जिम बैंक कहा जाता है, तो एग्जिम बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना जो है एक जनवरी उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए, भारत में आयात और निर्यात को प्रोत्साहित करने के लिए एग्जिम बैंक की स्थापना की गई थी आयात निर्यात बैंक अधिनियम 1921 के द्वारा। किस अधिनियम के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी? तो आयात निर्यात बैंक अधिनियम 1921 के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। कब की गई थी? उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना की गई थी। और जो एग्जिम बैंक है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो इसका हेडक्वार्टर जो है ये मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस धर्म में साक्षर लोगों का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो मैं आपको बता दूं, 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार भारत में जैन धर्म में साक्षर लोगों का प्रतिशत सबसे अधिक है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, जैन धर्म की कुल जनसंख्या के चौरानवे दशमलव नौ परसेंट। कितने? चौरानवे दशमलव नौ परसेंट जो हैं लोग साक्षर हैं, ठीक है। और वहीं हम बात करें ईसाई धर्म की, तो ईसाई धर्म का साक्षरता दर कितना है? तो लगभग चौरासी परसेंट है। और हम बात करें सिख धर्म की, तो इनका जो साक्षरता दर है यानी कि एजुकेशन रेट है ये जो है लगभग पचहत्तर परसेंट है। और जो हिंदू धर्म है इसकी साक्षरता रेट जो यानी कि एजुकेशन रेट जो है ये जो है तिहत्तर दशमलव तीन परसेंट है, ठीक है। तो सारी चीज़ें आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली फ्रूट रेल यानी कि फर्स्ट फ्रूट ट्रेन की शुरुआत किस राज्य से की गई? तो भारत की पहली फ्रूट रेल की शुरुआत की गई थी आंध्र प्रदेश राज्य से। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। ये जो ट्रेन है ये आंध्र प्रदेश के अनंतपुरा जिले में एक रेलवे स्टेशन है, उस रेलवे स्टेशन का नाम क्या है? उस रेलवे स्टेशन का नाम है तड़ीपत्री रेलवे स्टेशन, ठीक है। यहाँ से ये ट्रेन चलाई गई थी और कहाँ तक के लिए चलाई गई थी? तो ये ट्रेन जो है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई तक चलाई गई थी, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई तक ये जो ट्रेन है ये चलाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1928 में भारत आए उस कमीशन का नाम बताइए जिसका उद्देश्य भारत की संवैधानिक व्यवस्था में सुधार करना था। तो भारत की संवैधानिक व्यवस्था में सुधार करना उद्देश्य था साइमन कमीशन का। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए जो साइमन कमीशन है ना, इसकी स्थापना ब्रिटिश प्रधानमंत्री द्वारा 1927 में की गई थी, ठीक है। स्थापना कब की गई थी? 1927 में की गई थी। और किसके नेतृत्व में की गई थी? तो सर साइमन के नेतृत्व में इसकी स्थापना की गई थी। और ये जो कमीशन था इसमें कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी ये भी पूछा जाता है। तो इसमें कुल सात सदस्य थे। कितने? सात सदस्य थे। और ये जो कमीशन है ये भारत कब आया था ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो साइमन कमीशन है ये 1928 में भारत आया था, ठीक है। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या था?
तो भारत की संवैधानिक व्यवस्था में सुधार करना इसका मुख्य उद्देश्य था, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको उसकी शेष जिंदगी के लिए औरंगजेब ने कैद कर दिया था? तो औरंगजेब ने कैद कर दिया था अपने ही पिता शाहजहां को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उत्तराधिकारी की लड़ाई के चलते औरंगजेब ने अपने ही पिता को शेष जिंदगी के लिए कैद कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पड़ोसी देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती? ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो देखिए जो श्रीलंका है ये भारत का पड़ोसी देश है, लेकिन भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा श्रीलंका से नहीं लगती। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि श्रीलंका को भारत से कौन अलग करता है? तो पाक जलडमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी। ठीक है, पाक जलडमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी जो है श्रीलंका को भारत से अलग करती हैं। और यदि हम बात करें श्रीलंका की, तो जो श्रीलंका है ये चारों तरफ से समुद्र से घिरा है। ठीक है, जिसकी भौगोलिक सीमा यानी कि श्रीलंका की भौगोलिक सीमा जो है किसी भी देश से नहीं लगती। क्यों नहीं लगती? क्योंकि श्रीलंका जो है चारों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने पृथ्वी के धरातल का कितना प्रतिशत घेरा हुआ है? तो देखिए जो अपना देश भारत है ना, ये पृथ्वी के धरातल का 2.4% क्षेत्रफल घेरे हुए है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और विश्व की कुल जनसंख्या का साढ़े सत्रह परसेंट, कितना? साढ़े सत्रह परसेंट जनसंख्या जो है ये अपने देश भारत में निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सोलह क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो देखिए इनमें से जो ऑक्सीजन है ना ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है, बाकी की जो जलवाष्प है, मीथेन है और कार्बन डाइऑक्साइड है, ये सारी ग्रीन हाउस गैस हैं। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो ओ टू है ना ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है। ठीक है, जो ओ टू है इसको प्राणवायु गैस कहा जाता है। ठीक है, जो ऑक्सीजन है इसको प्राणवायु गैस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सत्रह क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय यानी कि आईएसटी रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो जो आईएसटी लाइन है ना ये पांच राज्यों से होकर गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। जो आईएसटी है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, और हिंदी में इसको बोलते हैं भारतीय मानक समय। ठीक है, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी एक सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। ठीक है, और ये भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहली बार कौन सा दिवस मनाया है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहली बार मनाया था विश्व मरीज सुरक्षा दिवस। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये कब मनाया था डब्ल्यू एच ओ ने पहली बार? तो ये इन्होंने मनाया था सत्रह सितंबर दो हज़ार उन्नीस को। कब? सत्रह सितंबर दो हज़ार उन्नीस को ये पहली बार मनाया गया था। और अब से हर साल सत्रह सितंबर को विश्व मरीज सुरक्षा दिवस मनाया जाएगा। ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर आर पी त्रिपाठी ने किसके संबंध में कहा था कि वह अपने युग की संतान व पिता दोनों था?
तो देखिए डॉक्टर आर पी त्रिपाठी ने अकबर के संबंध में कहा था कि वह अपने युग की संतान व पिता दोनों था। ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से वायुमंडल की कौन सी परत पृथ्वी के निकटतम होती है? तो देखिए जो ट्रोपोस्फीयर लेयर है, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम क्षोभ मंडल बोलते हैं। और जो क्षोभ मंडल है ये पृथ्वी के निकटतम होती है। इसकी औसत ऊंचाई यानी कि एवरेज हाइट कितनी है? तो तेरह किलोमीटर इसकी एवरेज हाइट है। और देखिए जो मौसम संबंधी परिवर्तन होते हैं, क्वेश्चन पूछा जाता है किस मंडल में होते हैं, तो वो क्षोभ मंडल में ही होते हैं। और मौसम संबंधी परिवर्तन होने के कारण ही क्षोभ मंडल को परिवर्तन मंडल कहा जाता है, ठीक है। परिवर्तन मंडल किसको कहा जाता है? क्षोभ मंडल को ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर इक्कीस क्वेश्चन है, चीनी यात्री हैनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो जो चीनी यात्री है इसका नाम था हैनसांग और ये जो है हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। हम ऐसे ही लिंक कर सकते हैं कि जो हैनसांग है वो हा से शुरू होता है और हर्षवर्धन भी हा से शुरू होता है, ठीक है। तो जो हैनसांग है वो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। और देखिए जो इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, तो जो हैनसांग है इसका मुख्य उद्देश्य जो है नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ना था और जो बौद्ध ग्रंथ थे उनका संग्रह करके उनको वापस चीन ले जाना इसका प्रमुख उद्देश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर बाईस क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी कृति रविन्द्रनाथ टैगोर की नहीं है? तो हम देख लेते हैं। तो देखिए जो चित्राला है ये रविन्द्रनाथ टैगोर की है, दी कोर्ट डांसर ये कृति भी रविन्द्रनाथ टैगोर की है और चित्रांगदा जो लिखा है ये कृति भी रविन्द्रनाथ टैगोर की है। लेकिन जो कपाल कुंडला कृति है, जो कपाल कुंडला रचना है, ये रविन्द्रनाथ टैगोर की नहीं है। तो ये रचना किसकी है? ये है बंकिम चंद्र चटर्जी की, ठीक है। तो यहाँ से हमें तीन रचना जो है रविन्द्रनाथ टैगोर की ये याद रखना है। और जो कपाल कुंडला रचना है ये किसकी है? बंकिम चंद्र चटर्जी की है, ये भी हमें याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर तेईस क्वेश्चन है, विश्व इतिहास की झलक यानी कि ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री के रचयिता कौन है? तो विश्व इतिहास की झलक के रचयिता हैं प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो जवाहरलाल नेहरू है ना, इनकी कुछ और पुस्तकें हैं वो भी पूछी जाती हैं। तो इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं डिस्कवरी ऑफ इंडिया यानी कि भारत की खोज, और इसकी इन्होंने रचना की थी 1946 में, ठीक है। इनकी दूसरी पुस्तक है विश्व इतिहास की झलक, मैंने अभी आपको बताया, इसकी इन्होंने रचना की थी 1933 में। और इनकी तीसरी पुस्तक है मेरी आत्मकथा, इसकी रचना इन्होंने की थी 1936 में, ठीक है। और जो जवाहरलाल नेहरू है ना, ये हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री हैं और इनके जन्म दिवस पर 14 नवंबर को, कब इनका जन्म दिवस कब है? 14 नवंबर को, और 14 नवंबर को बाल दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है, बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। और जो जवाहरलाल नेहरू हैं, बच्चे इनको प्यार से चाचा चाचा के नाम से संबोधित करते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाली पहली महिला शासिका रजिया सुल्तान किस वंश की थी? तो मैं आपको आंसर बता दूं कि ये जो है ये ममलुक वंश की थी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। देखिए यहाँ पर बात हुई है ममलुक वंश की, तो इसकी स्थापना किसने की थी? तो ममलुक वंश की स्थापना की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने ममलुक वंश की स्थापना की थी। और यदि हम बात करें यहाँ पर रजिया सुल्तान की, तो रजिया सुल्तान जो हैं दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाली पहली और अंतिम महिला शासिका थी, ठीक है। और जो रजिया सुल्तान है इनके पिता का क्या नाम था? तो रजिया सुल्तान के पिता का नाम था इल्तुतमिश, ठीक है। इल्तुतमिश जो है इनके पिता का नाम था। तो इतनी बातें, इतने फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 25 क्वेश्चन है, भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो भारत में पहला समाचार पत्र जो है ये शुरू किया था जेम्स हिक्की ने। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए भारत में पहला समाचार पत्र कब प्रकाशित किया गया था? तो 1780 में प्रकाशित किया गया था। और किसने प्रकाशित किया था? तो जेम्स हिक्की ने ही प्रकाशित किया था। उस समाचार पत्र का नाम क्या था? तो उस समाचार पत्र का नाम था बंगाल गजट, ठीक है। बंगाल गजट जो है ये भारत का प्रथम समाचार पत्र था। और ये किस भाषा में प्रकाशित किया गया था? तो ये जो है ये अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित किया गया था। कौन सी भाषा में? ये अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित किया गया था। कहाँ से प्रकाशित किया गया था? तो ये कलकत्ता से प्रकाशित किया गया था, ठीक है दोस्तों। सारी बातें आपको सीक्वेंस वाइज याद रखनी है, क्योंकि पता नहीं होता ना यार कि एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन पूछ लिया जाए। और दोस्तों आप देख रहे हैं Free Education यूट्यूब चैनल, और हमारी एक विशेषता है कि हम एक क्वेश्चन से अधिक फैक्ट बताते हैं ताकि आप एग्जाम में क्वेश्चन को सही से अटेंड करके आ सकें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। किस राज्य को उगते सूरज की भूमि कहा जाता है, यानी कि लैंड ऑफ राइजिंग सन किस स्टेट को कहा जाता है? ये क्वेश्चन मैंने प्रीवियस वीडियो में बहुत ही अच्छे से समझाया है। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। और दोस्तों अभी तक मैंने जो है 17 पार्ट बना दिए हैं, तो आप वो भी देख सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट को विजिट करके। प्लेलिस्ट की लिंक आपको कहाँ पर मिल जाएगी? तो प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर अभी आपको स्क्रीन पर 3 महत्वपूर्ण वीडियो दिख रहे होंगे, इनको देख लें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।